Welcome everyone. Staff selection commission के अंतर्गत ssc GD का notification आ चुका है। इसमें central arm force, SSF, rifleman, Assam rifles, narcotics control bureau विभिन्न पदों पर वैकेंसी आया हुआ है। इस वीडियो में फिजिकल क्वालिफिकेशन, शैक्षणिक योग्यता, कितने नंबर का मार्क्स है, क्या नेगेटिव मार्किंग है, सारा कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले इस notification को हम डाउनलोड कर लेते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, तो वहां जाकर आप इस रूल बुक को या notification को डाउनलोड कर सकते हैं और विस्तृत जानकारी से इसको पढ़ सकते हैं। चलिए इसको डाउनलोड करते हैं। ये notification डाउनलोड हो चुका है। इसमें जो date of submission online application का डेट दिया हुआ है वो दिया हुआ है सत्ताईस दस दो हज़ार बाईस से तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस। सत्ताईस अक्टूबर से फॉर्म भरना यहाँ पर शुरू हो जाएंगे और तीस नवंबर तक आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। Last date and time of receipt online application. तो यदि आप लास्ट डेट और ऑनलाइन रिसिप्ट एप्लीकेशन लेना चाहते हैं तो उसका डेट यहाँ पर दिया हुआ है तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस रात ग्यारह बजे तक। और यहाँ पर और भी जो कुछ डेट आपको दी हुई हैं, जैसे कि आप ऑफलाइन यदि चालान जनरेट करना चाहते हैं तो उसका डेट दिया हुआ है तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस। ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करना चाहते हैं तो उसका डेट दिया हुआ है एक बारह दो हज़ार बाईस। और यदि आप इसका तैयारी कर रहे हैं तो जनवरी 2023 में इसका एग्ज़ाम होने वाला है, तो अभी भी आपके पास दो मंथ बचते हैं, नवंबर पूरा और दिसंबर। तो आप अच्छे से इसका तैयारी करें टॉपिक वाइज। और इस चैनल पर मैथ और रीजनिंग ssc GD के लिए सारे के सारे टॉपिक कवर कराए जाएंगे और साथ ही साथ कुछ दिनों बाद इस चैनल पर ssc GD के लिए टेस्ट सीरीज़ भी बिल्कुल फ्री में आपको यहाँ पर कराई जाएगी। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि सारे के सारे टॉपिक मैथ रीजनिंग के और जो टेस्ट सीरीज़ में लेके आऊँगा आप आसानी से टेस्ट सीरीज़ देकर अपनी तैयारी देख सकते हैं कि आपका तैयारी कितना है और कितना और तैयारी आपको करना है। देखते हैं अगला पेज notification का। यहाँ पर आपको विभाग वाइज वैकेंसी दिया हुआ है। BSF, BSF में वैकेंसी आपको दिया हुआ है। टोटल जो वैकेंसी BSF में है दस हज़ार चार सौ संतानवे है। CISF में जो वैकेंसी है टोटल सौ है।
CRPF में जो टोटल वैकेंसी है आपका 8911 है। इसी तरह SSB में जो आपका टोटल वैकेंसी है बारह सौ चौरासी है। और इसी तरह जो टोटल वैकेंसी है इन सभी विभागों में वो चौबीस हज़ार दो सौ पाँच है। और पार्ट टू पार्ट टू में यहाँ पर NCB के लिए दिया हुआ है, NCB का एक सौ चौंसठ पोस्ट है। तो ये टोटल कुल मिलाकर चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर पोस्ट हैं, जो काफ़ी ज़्यादा पोस्टें हैं। यदि आप तैयारी करते हैं बहुत अच्छे तरीके से टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ लगाकर, तो निश्चित ही आप सफलता पा सकते हैं। देखते हैं अगला पेज notification का। एज लिमिट के बारे में आपको बता दूं मैं, 18 से 23 वर्ष के 23 वर्ष के जो स्टूडेंट हैं इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ एज रिलैक्सन भी एज रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पर यदि आप दो एक दो हज़ार और एक एक दो हज़ार पाँच के बीच अर्लियर टू थाउजेंड से आप नहीं होने चाहिए और यहाँ पर एक एक दो हज़ार पाँच के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए। लेकिन जो अर्लियर वाला रूल है इसके लिए एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है। जैसे कि आप एस सी एस टी का हैं, एस सी एस टी कास्ट से हैं तो पाँच साल का आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ओ बी सी के हैं तो तीन साल का मिलेगा। एक्स सर्विसमैन हैं तो तीन साल का। और इसी तरह आप विस्तृत में notification को पढ़ सकते हैं, इस वीडियो के लिंक में दे दूंगा तो आप और भी जानकारी डिटेल में ले सकते हैं। देखते हैं अगला पेज notification का। जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा उसके चार पार्ट होंगे: general intelligence reasoning, general knowledge and awareness, elementary mathematics, Hindi या इंग्लिश। ये सारे के सारे टॉपिक्स पर ये जो चार पार्ट हैं आपके 20-20 क्वेश्चन रहेंगे और 40 मार्क्स के रहेंगे। पर क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का रहेगा और जो नेगेटिव मार्किंग रहेगी इसमें दिया हुआ है पॉइंट फाइव की रहेगी, यानी वन बाय फोर का। यहाँ पर क्वेश्चन दो नंबर का है तो दो नंबर का one five one by four हो जाएगा पॉइंट फाइव, तो यानी कि वन बाय फोर दो नंबर सही क्वेश्चन पर आपको दिए जाएंगे। यदि वो क्वेश्चन गलत हो जाता है तो एक बटा चार यानी कि पॉइंट फाइव मार्क्स आपका कट कर दिया जाएगा। तो आप बहुत अच्छे से तैयारी करें और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा वही क्वेश्चन आप टिक करें जो आपसे बनते हैं। देखते हैं अगला पेज। फिजिकल स्टैंडर्ड जो है वो मेल के लिए, लड़कों के लिए जो हाइट चाहिए वो 170 मीटर चाहिए है और लड़कियों के लिए चाहिए है 157 सेंटीमीटर। सॉरी ये सेंटीमीटर है, 170 सेंटीमीटर चाहिए हुए लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए चाहिए है 157 सेंटीमीटर। और इसी के साथ कुछ रिलैक्सेशन भी दिए हुए हैं, जैसे आप शेड्यूल्ड ट्राइब से आते हैं तो लड़कों के लिए जो मिनिमम चाहिए है वो 162.5 सेंटीमीटर चाहिए है। इसी तरह लड़कों लड़कियों के लिए 150 सेंटीमीटर चाहिए है।
इसी तरह सारा का सारा जो है डिटेल में दिया हुआ है, जैसे कि आप नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के हैं तो 157 सेंटीमीटर आपका जो हाइट है वो ले लिया जाएगा और फीमेल के लिए 147.5 आपका हाइट ले लिया जाएगा। इस वीडियो के लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, तो आप ऑफिशियल जो पेज है एसएससी का वहां जाकर आप इस notification को अच्छे से पढ़ सकते हैं। और यदि आप इसका तैयारी कर रहे हैं तो आप अभी से इस एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में लग जाइए, ये बहुत ही अच्छा मौका है और चौबीस हज़ार पोस्टें हैं, ये बहुत पोस्टें हैं। इसके बाद यदि आप एनसीसी लिए हुए थे, एनसीसी का सर्टिफिकेट है, एनसीसी आप किए हुए हैं, तो सर्टिफिकेट ए, बी और सी, यहाँ पर सर्टिफिकेट सी के लिए पाँच परसेंट मार्क्स आपको दिए जाएंगे। इसका मतलब है जैसे 160 का आपका एग्ज़ाम रहने वाला है तो इसका पाँच परसेंट यानी कि आठ नंबर आपको दिए जाएंगे यदि आपके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट है। ये जो सर्टिफिकेट होते हैं इनमें सबसे बड़ा सर्टिफिकेट यहाँ पर जो ए, बी और सी सर्टिफिकेट एनसीसी का दिया हुआ है, इसमें सबसे बड़ा सर्टिफिकेट सी है। इसके लिए आपको पाँच परसेंट यानी कि आठ नंबर दिए जाएंगे। NCB बी सर्टिफिकेट के लिए आपको तीन प्रतिशत नंबर दिए जाएंगे, यानी कि तीन प्रतिशत हो जाएगा एक सौ साठ का आपका फोर पॉइंट एट। बी सर्टिफिकेट के लिए फोर पॉइंट एट मार्क्स दिए जाएंगे। इसी तरह ए सर्टिफिकेट के लिए आपको दो परसेंट यानी कि थ्री पॉइंट टू मार्क्स आपको दिए जाएंगे। ये सारा का सारा जो फिजिकल क्वालिफिकेशन है मैं आपको बताया हूँ, और भी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, कितने पद हैं, सब कुछ इस वीडियो में मैंने बताया है। और यदि आप और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो के लिंक में मैं लिंक दे दिया हूँ ऑफिशियल वेब पेज का एसएससी के, तो वहाँ जाके आप notification डाउनलोड करके सारा का सारा जानकारी ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, आप इसको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी और साथ ही साथ सभी प्रकार का अपडेट एग्ज़ाम से रिलेटेड मिलता रहेगा। Thanks for watching.